बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Muhammad Imran Zafar और मेरे चैनल का नाम है science Ustad. आज की इस वीडियो में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं Cell wall के हवाले से कि Cell wall क्या होती है, इसकी स्ट्रक्चर और केमिकल कंपोजिशन क्या होती है और इसके फंक्शंस कौन से होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि Cell wall क्या होती है। Cell wall जो है ये आउटर मोस्ट बाउंड्री कहलाती है प्लांट सेल की, यानी ये सिर्फ़ और सिर्फ प्लांट सेल्स में पाई जाती है, जबकि एनिमल सेल्स के अंदर Cell wall मौजूद नहीं होती। अगर हम Cell wall की वुडी प्लांट्स के अंदर बात करें तो वुडी प्लांट्स के अंदर थिक Cell wall मौजूद होती है। प्रोकैरियोट्स और यूक्रिया प्रोकैरियोट्स और प्लांट सेल्स के अंदर जो Cell wall मौजूद होती है ये स्ट्रक्चर और केमिकल कंपोजिशन के लिहाज से मुख्तलिफ होती है। Cell wall को आसानी के साथ सेल से अलग किया जा सकता है, यानी अगर सेल ख़त्म भी हो जाता है तो उसके बावजूद भी Cell wall मौजूद रहती है। अब बात करते हैं स्ट्रक्चर और chemical composition of cell wall के हवाले से। तो Cell wall की जो थिकनेस होती है वो सेल के प्लांट सेल के मुख्तलिफ सेल्स के अंदर मुख्तलिफ होती है और ये अमूमन तीन लेयर्स पर मुश्तमिल होती है, यानी प्राइमरी वाल, सेकेंडरी वाल और मिडल लेमेला कहलाते हैं। अगर हम इसके फंक्शंस के हवाले से बात करें तो Cell wall का जो सबसे पहला फंक्शन होता है वो ये है कि it gives stiffness to the tissues, यानी टिश्यूज़ को स्टिफनेस मुहैया करती है। और इसके अलावा जो Cell wall का दूसरा फंक्शन है वो ये है कि it gives a definite shape to cell, यानी एक ख़ास शक्ल जो है वो सेल की बरकरार रखने में Cell wall का बहुत ज़्यादा अहम किरदार होता है। इसके अलावा it protects the cell from drying environment, यानी ये सेल की हिफाजत करती है ड्राइंग इन्वायरमेंट से, यानी जो खुश्क इन्वायरमेंट होता है उससे Cell wall सेल की हिफाजत करती है। ये था मेरा आज का टॉपिक जिसमें मैंने आपको Cell wall के हवाले से बताया कि Cell wall क्या होती है और इसकी स्ट्रक्चर और केमिकल कंपोजिशन क्या होती है और इसके फंक्शंस कौन से होते हैं। तो जिसमें मैंने आपको अहम पॉइंट ये बताया कि ये सिर्फ़ और सिर्फ प्लांट सेल के अंदर मौजूद होती है, जबकि एनिमल सेल के अंदर Cell wall मौजूद नहीं होती। इसके अलावा इसकी स्ट्रक्चर और केमिकल कंपोजिशन में आपको ये भी बताया कि ये तीन लेयर्स पर मुश्तमिल होती है और इसके फंक्शंस भी बताए। तो इंशाअल्लाह एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।